मैं Kavi Yugraj jain आज तपस्या विषय पर कुछ अपने विचार रखना चाहता हूँ। तपस्या कर्मों की निर्जरा करने का एक विशिष्ट मार्ग है। तपस्या से मानव पावन बनता है, मन की कलुषता मिटती है। मानव जो इस मायावी दुनिया में भौतिकता की अंधी दौड़ में भागते हुए खुद से ही दूर होता जा रहा है, वो तप करने से अपने भीतर झांकने लगता है और वो महसूस करता है कि मैं इधर उधर किधर किधर नहीं गया, लेकिन जब भीतर गया तो तर गया। आज मानव पागलों की तरह दुनिया में धन बटोरने में लगा हुआ है, इस दुनिया से खाली हाथ जाने के लिए। इसलिए मैं कहना चाहूँगा कि सम्यक दर्शन इच्छित है, सम्यक ज्ञान, सम्यक ज्ञान अपेक्षित है, और जिसने सम्यक चारित्र को अपना लिया उसका मोक्ष तो निश्चित है। ये एक शाश्वत सत्य है कि यदि हम सच्चाई और अच्छाई की तलाश में पूरी दुनिया घूम लें, अगर वो हमारे भीतर नहीं है तो फिर मान के चलना वो दुनिया में कहीं नहीं है। तपस्या से मन नियंत्रित होता है। जब मन नियंत्रण में नहीं होता तो वो कई गुनाह करने के लिए मजबूर कर देता है। इसलिए मैं कहना चाहूँगा, अपरिग्रह को एक पंक्ति में व्यक्त करना चाहूँगा कि अपनी इच्छाओं को सीमाओं में बांधे रखिए, वरना इन्हें गुनाहों में बदलते देर नहीं लगती। मुझसे मेरे एक मित्र ने कहा, मुझे भगवान ने बहुत कुछ दिया क्योंकि मुझको भगवान पर भरोसा है। तब मैंने कहा, भगवान ने मुझे कुछ नहीं दिया क्योंकि भगवान को मुझ पर भरोसा है। ऐसी श्रद्धा होनी चाहिए। छिलकों के इंतजार में फूलों की वास थी, बरसों से गुठलियों में दर्शन की आस थी। माना कि वे झूठे थे, मगर राम से तो पूछ, शबरी के बेरों में कितनी मिठास थी। ये श्रद्धा होनी चाहिए। धर्म प्रेमियों, इंटेंशन कितना भी अच्छा क्यों ना हो, ये दुनिया प्रेजेंटेशन देखती है, और प्रेजेंटेशन कितना भी अच्छा क्यों ना हो, ऊपर वाला इंटेंशन देखता है। इसलिए ज़िंदगी में कभी अहंकार मत करना, क्योंकि जिसे भी अहम की हवा लगी उसे फिर न दवा लगी न दुआ लगी। तपस्या वो माध्यम है जो इंसान को अहंकार के अश्व से नीचे उतार देती है। अहंकार वो नासूर है जो मानवीय चेतना को लोहे पर लगे जंग की भांति खाता रहता है। तपस्या करने से मानव मन वचन काय से पावन बन जाता है। जिंदगी से जितना भी लेना चाहो समय रहते ले लो, वरना जिंदगी जिस दिन तुमसे लेना शुरू करेगी उस दिन सांसें भी नहीं छोड़ेगी। जिंदगी में किसी से नफरत करना व हिंसा का भाव रखना किसी पाप से कम नहीं है। जिंदगी के बैंक में जब प्रेम का बैलेंस कम हो, हो जाता है तो खुशियों के चेक बाउंस होना शुरू हो जाते हैं। इसलिए कभी अपनी ज़िंदगी की बैंक में प्रेम का बैलेंस कम मत होने देना। प्रेम, मोहब्बत, भाईचारे से सराबोर रहना। जब मैं अपने शिविरों में बच्चों को पूछता हूँ कि भगवान महावीर स्वामी, भगवान राम, भगवान कृष्ण को वापस इस धरती पर आना चाहिए कि नहीं आना चाहिए, तब सभी कहते हैं कि हाँ आना चाहिए। तब मैं उन्हें कहता हूँ कि युगराज जैन आज धर्म सभा में डंके की चोट से कह रहा है कि हे भगवान महावीर, हे भगवान राम, हे भगवान कृष्ण, इस धरती पर वापस कभी मत आना। जिसको भी गरज होगी तुमसे मिलने की, तुम लोगों से मिलने की, वो तुमसे मिलने के लिए तुम्हारे बताए हुए मार्ग पर चलकर तुम्हारे पास आएगा।
आज हमने धर्म स्थल तो बहुत बना लिए, पर धर्म हमसे दूर जा रहा है। विज्ञान ने तो बहुत उन्नति कर ली, पर ज्ञान हमसे बहुत दूर चला गया। विदेश तो हमारे बहुत करीब आ गया, लेकिन पड़ोस हमसे बहुत दूर चला गया। आओ आज के इस पावन दिवस पर हम स्वयं संकल्पित हो जाएं, अहम को छोड़कर अहम की ओर कदम बढ़ाएं, भोग को छोड़कर योग की ओर कदम बढ़ाएं, वासना को छोड़कर उपासना की ओर कदम बढ़ाएं, भौतिकता के अंधकार को मिटाकर अध्यात्म के प्रकाश की ओर कदम बढ़ाएं। आज आत्मा रूपी राम घर घर में मूर्छित पड़ा है, शांति रूपी सीता का अपहरण हो गया है। राम की मदद करना तो दूर, लक्ष्मण खुद रावण के खेमे में जाकर मिल गया है। इसलिए मैं कहना चाहूँगा कि स्वार्थ की कैकेयी कितना ही विष क्यों न घोले, समझदार भरत ने अपनी जिम्मेदारियों का एहसास कर लिया तो समाज रूपी राम की मर्यादा कायम रह सकेगी। आज हम अपने रूप को तो बहुत सजाते हैं जिस पर लोगों की नज़र होती है, पर किंतु अपनी आत्मा को कहाँ सजाते हैं जिस पर परमात्मा की नज़र होती है। दोस्तों, मित्रों, धर्म प्रेमियों, इंटरनेट पर जानकारियों का भंडार भरा है, ज्ञान अंगुलियों की पोरों पर धरा है, किंतु जब तक अंतर्मन की साइट नहीं खुलती तब तक सब कुछ यहाँ अधूरा है। तब तपस्याएं हमारे अंतर्मन की साइट खोलने में मदद करती हैं। अंधेरे को मिटाने के लिए दीपक को जलाना पड़ता है, मंजिल को पाने के लिए वाहन को चलाना पड़ता है। बिना पुरुषार्थ के भाग्य भी साथ नहीं देता, बिना पुरुषार्थ के भाग्य भी साथ नहीं देता। इसलिए हमको हीरे के पत्थर को भी तराश कर चमकाना पड़ता है, इसलिए हीरे के पत्थर को भी तराश कर चमकाना पड़ता है। तपस्या करने से ही हमारे पुरुषार्थ को बल मिलता है, आधार मिलता है। इसलिए आम चाहो तो बीज बबूल का बोया नहीं जाता, आम चाहो तो बीज बबूल का बोया नहीं जाता, गंदे वस्त्रों को गंदे पानी से धोया नहीं जाता। यदि सच में हमें कभी कर्मों की निर्जरा करनी ही है तो बिना तप किए वक्त को एक पल भी फिजूल में खोया नहीं जाता। जब बाहर की आंख खुलती है तो जहान दिखता है, और जब भीतर की आंख खुलती है तो भगवान दिखता है। इसलिए मैं कहना चाहूँगा कि तप तपस्या में लीन होकर, प्रभु भक्ति में लीन होकर, नेकी और नीति से धर्म करते रहेंगे तो निश्चित तौर पर और, और आडंबरों से दूर रहेंगे। आडंबरों को धर्म समझ लिया तो फिर भूल कर बैठेंगे। तो आडंबरों से दूर रहकर धर्म के अर्थ को गहराई से समझकर कर्मों की निर्जरा करने में लगेंगे तो हमारा जीवन भी धन्य हो गया। वरना मैं कहूँगा कि कल खो दिया आज के लिए, आज खो दिया कल के लिए, कभी हम जी न सके आज के लिए। बीत रही है ज़िंदगी बीते हुए कल और आने वाले कल के बीच झूले की तरह झूलते हुए। लोग कहते हैं कि हम क्या लाए थे और क्या लेकर जाएंगे, लेकिन मैं कहता हूँ कि ये बात गलत है, क्योंकि हम पूर्व जन्म के पुण्यों को साथ लाए थे, हम पूर्व जन्म के पुण्यों को साथ में लाए थे और सत्कर्मों को साथ में लेकर जाएंगे। आओ हम तपस्या के महत्व को समझें।